कि सभी संगित प्रेमियो और कला पारों का संगित मेंटरो चैनल में बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए आए हो आज फस्ट हैंड सिख रहे हो तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं बहुत ही काम की बात बताने वाला लेकिन लेफ्ट हैंड में जो हम बजाते हैं कॉट्स आर्पीजियो ब्रोकन कॉट्स वह भी बहुत काम की चीज़ हैं इसके वज़े से गाना सुनने में बहुत ही अच्छा साउंड करता है तो आईए सीखते हैं एक-एक स्किल तो आज सबसे पहले में आपको सी मेजर स्कि और डी मेजर स्किल ये तीनों कॉट्स के साथ सिखाने बाला हूं ध्यान पूर्वक सिकिए थैंक यू सबसे पहले आप सी नोट पर आएए कि प्यूर थाम अन्दशी नोट ये फिंगरिंग उसकरना है कि इसमें सभी वाइट की इसका प्रेयों किया गया है सभी वाइट की यूस किया हैं ये ये जो नोट से c to c there are total eight notes you do that first third and fifth note of the scale in left hand side okay this all together like this and try to one two three one two three four five one three two one try to play it again one two three one two three four four three two one three two one again one two three one two three four one four three two one three two one the left hand note note chords that is c e and g these three you have to press together c e g means c major chord okay c after c sometimes the fifth note the c scale has been added to the c major scale c hemg so the c from the fifth note the g that is the fifth note फिफ्ट नोट ओके अब जी मेजर स्किल सिखेंगे ए वान तू थ्री वान टू प्री फोर फाइब देखें दोस्तों जब मैंने आपको सी मेजर स्किल सिखा है उसमें सभी वाइट की थे ठीक है लेकिन अब जी जब जी मेजर हम सीख रहे है तो इसमें जो सेकेंड लास्ट सब्सक्राइब एक ब्लैक ही आगया है इस एफ शार्प ओके वान टू थी वान टू फार फार फ्री तू वान ट्री तू अब इसका जो फोर्स्त थर्ड और फिफ्ट नोड है वो आपको लाफ एंड में बजाने है इस जी वी एंडी ओके चलो कनला ग vraiment टूप अज झाल settlements करेंश सब्सक्का टेंश ब्सक्राइब到ागी कि तू ओके पाने है ब्सक्राइब के उ एंडीक उरा बएंड का ग्योट जो प्सका कि प्सक्राइब का थेव्न में बच्पै हयं को चुक़्ड कर दके बशए़₂ तो दोस्तों यह था जी मेजर स्केल, अब जी से फिफ्ट नोट कोन सा होता है, 1, 2, 3, 4, 5, D note, अब हम D मेजर स्केल सिखेंगे, ठीक है, अब D का मेजर स्केल सिखेंगे, यहां से, तो इसका फास्त, और फिफ्ट नोट होता है, जो हमें लेफ्ट न में बज़ा हैं, D, F शाप, A note, यह त्री नोट्स आपको यहां प्ले करने है, D मेजर स्केल के, D, F शाप, A note, और D मेजर स्केल कैसे प्ले करेंगे, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, तो अब दो ब्लैक की आगे हैं, जह न? F शाप और C शाप, 1, 2, 3, 3rd note, शाप आगे, 1, 2, 3, 1, 2, 3 and the second last note, और भी ब्लैक की है, F शाप आगे, बैले अ हैंडिए 1,2,3, 1,2,3,4,5,5,5,4,3 2,1,2,1,3,2,1 जय कर अग उसे 1,2,3,1,2,3,4,5,4,5,4,5,4,5,6,6,6,6,7,7,7,7 तो दोस्तों यह था डी मेजर स्केल तो आपने आज तीन मेजर स्केल सिता है सबसे पहले सी मेजर स्केल इसमें कोई भी ब्लैकी नहीं है सारे जो कीज है वाइट कीज है तो आपको बहुत ध्यान परवक प्ले करना है उसके बाद यहां से फिफ्ट नोट जो आया जी जी कर स्केल प्ले करो गें उसमें एक शाप की आता है वो याद रखने है यह दिस सेकंड लास्ट नोट वाइफ फाइफ शाप इसमें है यह एक शाप हो गया अब जब डी मेजर स्केल बजाते हैं हम लोग तो वान तू टू तरी इसमें दो शाप आगा है त्व शाप की तो दोस्तों आज के ने यह तीनों आपको chords और scale याद तरना है, C major, G major and D major, very important, again. Again. We're fine. कर दो कर दो कर दो Greg कि तो दोस्तों आज कीर इसन में इतना ही कि मैं मैल अउमित करता हूँ यह झ 20 नों स्केलों श्कराच के साथ आप जलदी से सीख जाओ गहें था कि मैं आपको नेक्स लेसन दे सब्स from अगले लेशन में फिर मिलेंगे एक नए स्केल्स के साथ में नए सौंग के साथ में तब तक के लिए धन्यवाद थैंक यू